देखिए ये हम लोगों का मेन रास्ता है ये।
अच्छा।
और ये देख लीजिए इतना जल भराव है ये जो महानुभाव खड़े हैं इनके ये इनका यही दरवाज़ा ठीक सामने देख लीजिए।
हाँ ये तो जल भराव है, गंदगी है, झा झाड़ियाँ जमी है, यहाँ तो कोई खड़ंजा भी नहीं लगा है।
गंदगी है। अब ये बताइए
कुछ नहीं साहब कुछ
कुछ भी नहीं।
हाँ
नहीं
अब देख लीजिए ये एक सांसद और एक मंत्री का गांव है अब क्या बताएं हम इसे इससे ज़्यादा आप कुछ कह नहीं सकते हैं।
हाँ। हम्म हम्म। नौ बार विधायक हैं, छह बार कैबिनेट मिनिस्टर हैं और इस बार ayodhya के सांसद हैं।
जी अब इस बार सांसद हैं। जी।
तो दादा कबो फरियाद लेके अवधेश जी के पास गए नहीं आप लोग?
नहीं गए साहब का औकात गए का औकात सुनवाई नहीं कर सुनते नहीं साहब।
क्या बोले?
सच बात यह है कि सच बात है कि लोग इनका झंडा भले उठाते हैं लेकिन कोई सुनने वाला नहीं वहाँ
सुनते नहीं?
हम का औकात इन, इनके का औकात चुनाव में दौड़ते हैं हर बात में दौड़ते हैं
चाटुकारितों की सरकार है बा, बाकी कोई इनका सुनता नहीं है।
हाँ हाँ।
लेकिन सुनते नहीं साहब कहीं का
तो आप आपके तीन बच्चे दब के मर गए, कोई सरकारी योजना मुआवजा कुछ दिलवाए अवधेश जी?
कुछ नहीं कुछ नहीं मिला साहब को कुछ नहीं कुछ नहीं।
कुछ नहीं दिलवाए।
सर इनकी स्थिति देख रहे हैं कि ये मंत्री का या सांसद का गांव आपको दिखाई पड़ा कैसे है आप खूब अच्छी तरीके से जानते ये आग लगी थी देख लीजिए अभी भी ये दीवारें काली हैं इनका इन भाई साहब का भी घर जला था प्लास्टर छूट गया।
रही है नहीं, हमें बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा है। हाँ, यहाँ यहाँ पे यहाँ पे आग लग गई थी।
जी बिल्कुल हमारी भी फसल ये बोए थे वो भी जल के ही राख हुई थी सरसों की फसल।
अच्छा अच्छा। हाँ।
लेकिन कोई यहाँ देखने नहीं आया कोई मदद करने नहीं आया।
हाँ।
यहीं पे कच्ची दीवार थी यहाँ पे कच्ची दीवार थी तब सपा का ही शासन था।
हाँ, यहाँ पे। हाँ।
तीन बच्चे यहाँ पे तीन बच्चे दबके मर गए थे एक इनकी बिटिया के बिटिया थी एक इनकी बिटिया एक लड़का था यहीं दबके मर गए थे।
हाँ। हाँ। हाँ, बहुत बड़ा हादसा हो गया।
बहुत बड़ा हादसा हुआ था। मित्रसेन आए थे लेकिन कोई मंत्री मंत्री कोई यहाँ देखने नहीं आया कि हुआ क्या है।
हाँ। अवधे अवधेश जी नहीं आए?
बिल्कुल नहीं आया बोल दें कि आए थे
कोई मुआवजा वगैरह दिलवाए?
कुछ नहीं
बताएं क्या पाए कुछ भी
हाँ,
कुछ
नहीं पाए हैं।
तो भाई साहब अवधेश मंत्री जी के आप कौन हैं?
नहीं दिलाए।
पटीदार हैं
हम बोले तो नहीं
पटीदार हैं भाई।
उनके?
हीरा लाल यादव आए जी तो का औकात हमका दो भाई के बैठा के ले गए तो वहाँ से बिहान भरे का औकात हमने रोज हम गए उन्होंने डेढ़ लाख रुपया मंजूर करवाए हीरा लाल यादव।
उनके हाँ हाँ। हाँ।
वहाँ से आए हमसे पूछे कुआँ बैठ के कितना का औकात कितना मंजूर हमका डेढ़ लाख रुपया।
हाँ।
तो उधर जी ने पूछा कि और कबो का का लाल बत्ती बैठे हम कहा समूह है बैठाई से नहीं हम नहीं बैठे नहीं हमारी समूह है।
हाँ। हाँ।
तो बैठाई से नहीं आज बच्चे ने मर गए होते तो कहा कि लाल बत्ती बैठी था।
हाँ हाँ। तीन बच्चे यहीं दब करके मर गए।
हाँ हाँ दब के हाँ।
ये दशा है एक सांसद और मंत्री के गांव की।
हाँ, नहीं यहाँ तो बड़ी अव्यवस्था है, ना तो रोड है, ना ना जो है वर्षा जल निकासी का कोई साधन है।
और थोड़ा सा एक सेकंड के लिए समय चाहें। जी जी नहीं ये थोड़ा सा भैया इधर भी दिखा दीजिए इनके दरवाजे इनका घर है।
कितनी गंदगी है यहाँ पे। दोस्तों अभी हम awadhesh Prasad Pasi जी के गांव में खड़े हैं। वही awadhesh Prasad जो ayodhya से नवनिर्वाचित सांसद हुए हैं, उनके गांव शुरवारी में खड़े हैं, लच्छन तिवारी का पुरवा। और ये देख सकते हैं उनके आसपास पड़ोसी लोग हैं, उनके पटीदार लोग हैं। और ये देखिए इनकी स्थिति कोई बहुत खास नहीं है, जबकि ये उनके बहुत खास पड़ोसी परिवार के लोग हैं। हमेशा जो है चुनाव में अवधेश जी की मदद करते हैं, लेकिन इनका रहन सहन एक बार कैमरामैन साहब दिखा दीजिए। ऐसा लगता है आज भी ये लोग बीसवीं शताब्दी में जी रहे हैं। कितनी गंदगी और अव्यवस्था है, शुद्ध पानी का पेयजल नहीं है। ये है अवधेश के गांव की सच्चाई। कई बार जो है चैनल वाले आते हैं, ऊपरी ऊपरी खबर दिखा के चले जाते हैं, लेकिन हम अंदर तक आए हैं और उनके गांव घर के ही पड़ोसी पट्टीदारों की स्थिति दिखा रहे हैं। क्या है, उनके गांव के स्थानीय लोग हैं, इसी गांव के रहने वाले हैं। आइए इनसे बातचीत करते हैं। भाई साहब नमस्कार, अपना नाम बताइए।
भैया नमस्कार, हमारा नाम पंडित वेद प्रकाश तिवारी है।
ठीक है, तो बताइए सर, इनकी स्थिति तो बड़ी गड़बड़ लग रही है।
सर इनकी स्थिति देख रहे हैं कि ये मंत्री का या सांसद का गांव आपको दिखाई पड़ा कैसे है, आप खूब अच्छी तरीके से सर मैं कुछ बताना चाहता हूँ कि जैसे ये आग लगी थी, देख लीजिए अभी भी ये दीवारें काली हैं, इनका इन भाई साहब का भी घर जला था, प्लास्टर छूट गया।
नहीं, हमें बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा है। हाँ जी, हाँ जी। हाँ, यहाँ यहाँ पे यहाँ पे आग लग गई थी।
जी बिल्कुल, हमारी भी फसल ये बोए थे वो भी जल के ही राख हुई थी, सरसों की फसल, लेकिन कोई यहाँ देखने नहीं आया, कोई मदद करने नहीं आया।
अच्छा। अच्छा। हाँ। हाँ।
यहीं पे कच्ची दीवार थी, यहाँ पे कच्ची दीवार थी, तब सपा का ही शासन था।
हाँ, यहाँ पे। हाँ।
तीन बच्चे यहाँ पे, तीन बच्चे दबके मर गए थे, एक इनकी बिटिया के बिटिया थी, एक इनकी बिटिया, एक लड़का था, यहीं दबके मर गए थे।
हाँ। हाँ। हाँ, बहुत बड़ा हादसा हो गया।
बहुत बड़ा हादसा हुआ था। मित्रसेन आए थे, लेकिन कोई मंत्री मंत्री कोई यहाँ देखने नहीं आया कि हुआ क्या है, बिल्कुल नहीं आया।
हाँ। अवधे अवधेश जी नहीं आए?
बोल दें कि आए थे, बताएं क्या पाए, कुछ भी
कोई मुआवजा वगैरह दिलवाए? हाँ,
कुछ
नहीं पाए हैं।
तो भाई साहब अवधेश मंत्री जी के आप कौन हैं?
नहीं दिलाए।
पटीदार हैं?
पटीदार हैं भाई।
तो नहीं हीरा लाल यादव आए जी तो का औकात हमका दो भाई के बैठा के ले गए तो वहाँ से बिहान भरे का औकात हमने रोज हम गए उन्होंने डेढ़ लाख रुपया मंजूर करवाए हीरा लाल यादव।
उनके उनके हाँ। हाँ। हाँ।
वहाँ से आए हमसे पूछे कुआँ बैठ के कितना का औकात कितना मंजूर हमका डेढ़ लाख रुपया।
हाँ।
तो उधर जी ने पूछा कि और कब्बो का औकात लाल बत्ती बैठे हम कहा समो है बैठाई से नहीं हम नहीं बैठे नहीं हमारी समो है तो बैठाई से नहीं आज बच्चे ने मर गए होते तो कहा कि लाल बत्ती बैठी था।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। तीन बच्चे यहीं दब करके मर गए।
हाँ हाँ तब के हाँ
अच्छा।
हम पर्सनल गवाह है कि
तो यहाँ
हाँ।
मिट्टी हटाते हटाते मेरे सीने का चमड़ा कट गया था,
इतना इतना चटपट
हाँ।
मैं हटाने वाला हूँ।
मोटी मोटी दीवालें थी।
हाँ।
इतनी मोटी दीवार थी यहीं पे, ये ये दीवार ये यहाँ तक कच्ची थी।
अच्छा। हाँ, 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 हाँ।
ये सब मिट्टी
ये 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 दशा है एक सांसद और मंत्री के गांव की।
हाँ।
और थोड़ा सा एक सेकंड के लिए समय चाहें जी जी नहीं नहीं, थोड़ा सा भैया इधर भी दिखा दीजिए इनके दरवाजे देखिए ये हम लोगों का मेन रास्ता है ये, और ये देख लीजिए इतना जल भराव है, ये जो महानुभाव खड़े हैं इनके इनका यही दरवाज़ा ठीक सामने देख लीजिए,
नहीं, यहाँ तो बड़ी अव्यवस्था है, ना तो रोड है, ना ना जो है वर्षा जल निकासी का कोई साधन है। कितनी गंदगी है यहाँ पे। अच्छा। हाँ, ये तो जल भराव है, गंदगी है, झा, झाड़ियाँ जमी है, यहाँ तो कोई खड़ंजा भी नहीं लगा है।
गंदगी है। अब ये बताइए
कुछ नहीं साहब कुछ
कुछ भी नहीं।
हाँ।
नहीं
अब देख लीजिए ये एक सांसद और एक मंत्री का गांव है, अब क्या बताएं हम इसे, इससे ज़्यादा हम कुछ कह नहीं सकते हैं
हाँ। हम्म हम्म। नौ बार विधायक हैं, छह बार कैबिनेट मिनिस्टर हैं और इस बार ayodhya के सांसद हैं।
जी। अब इस बार सांसद हैं जी।
तो दादा कबो फरियाद लेके अवधेश जी के पास गए नहीं आप लोग?
नहीं गए साहब का औकात गए का औकात सुनवाई नहीं कर सुनते नहीं साहब।
क्या बोले?
सच बात यह है कि सच बात है कि लोग इनका झंडा भले उठाते हैं लेकिन कोई सुनने वाला नहीं, वहाँ
सुनते नहीं?
हम का औकात इन, इनके का औकात चुनाव में दौड़ते हैं हर बात में दौड़ते हैं
चाटुकारितों की सरकार है, बा, बाकी कोई इनका सुनता नहीं है।
हाँ हाँ।
लेकिन सुनते नहीं साहब कहीं का
तो आप आपके तीन बच्चे दब के मर गए, कोई सरकारी योजना मुआवजा कुछ दिलवाए अवधेश जी?
कुछ नहीं कुछ नहीं मिला साहब को कुछ नहीं कुछ नहीं मिला।
कुछ नहीं दिलवाए। अच्छा, इसी घर में आग लगी थी?
हाँ साहब ये ये भर गए ये दो घर भर गए साहब हाँ।
अच्छा अच्छा, ठीक है, एक बार दिखा दीजिए कैमरामैन भाई। तो भाई साहब बताइए, तो अभी भी छप्पर में रह रहे हैं, इधर तिरपाल और पन्नी पुन्नी ताने।
जी जी ये ये लोग जो गांव के इधर उधर के नेता बताए थे, जो हज़ार दो हज़ार दे के मदद कर दिए थे, गांव देश के लोग जो मदद कर दिए थे, वही से इनका छप्पर छुप्पर हो गया, बाकी कुछ भी इनके पास बचा नहीं था।
हाँ हाँ। नहीं नहीं तो ग्राम प्रधान की भी तो गलती है, वो क्यों नहीं इनको आवास का लाभ दिलवा रहा है?
ग्राम
वो साहब नहीं सुनते कुछ।
हाँ।
ग्राम प्रधान ने आवास लिखवाया था मेरे सामने एसडीएम साहब से, लेकिन अब पास हुआ कि नहीं हुआ, एसडीएम और तहसीलदार दोनों आए थे, हम खुद खड़े होकर यहाँ लिखवाए थे।
अच्छा। हाँ हाँ। नहीं तो आ, आप लोग अवधेश जी के गांव सुरवारी से हैं, पैरवी तो करवा सकते हैं ना, गरीब आदमी है।
नहीं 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 किसके पैरवी करवाएं,
इधर आइए चाचा। अरे अवधेश जी से पैरवी करवा दीजिए भैया, सांसद हैं, ए, एक फोन पे जो है काम हो जाए।
वो नहीं करेंगे भाई, नहीं वो करेंगे ही नहीं, फ़ोन नहीं करेंगे।
हाँ। हम्म।
हम्म चलिए आइए अंदर की स्थिति दिखाता हूँ। ऐसा लग रहा है कि लोग बीसवीं शताब्दी में जीते हैं, बड़ी जो है दयनीय स्थिति है। ये देखिएगा, देखिए पन्नी तिरपाल और जो है छपरा मढ़ा में रहते हैं, ना तो यहाँ पक्का फर्श है, कैसे जो है कैसे रह रहे हैं वाकई। ये देखिए बहुत दयनीय स्थिति है। तो चाचा आप लोग अवधेश के पड़ोसी हैं?
हाँ साहब पड़ोसी हैं।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
हाँ पड़ोसी साहब है। रामपाल।
रामपाल।
हाँ।
अभी आपको कोई शासन की योजना का लाभ वाभ नहीं मिला, आवास नहीं मिला, क्या करते हैं आप?
कुछ नहीं मिला सर कुछ नहीं मिला सरकार कुछ नहीं। हम कुछ नहीं साहब करते हम कुछ नहीं कहें साहब हम कुछ नहीं करे।
उधर देखिए। अच्छा, खेती किसानी करते हैं?
हाँ अधिया सधिया मेरे पास खेत पात नहीं साहब।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ बीघा डेढ़ बीघा ठाकुर कहते हाँ पाँच लड़के हैं
बच्चे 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 कितने?
उधर देखो सामने।
नाती पोता है साहब।
हाँ चलिए, उम्मीद करता हूँ कि जो है जिम्मेदार अधिकारियों तक और स्वयं अवधेश जी भी अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो इसमें कोई जाति धर्म या छोटा बड़ा नहीं है।
हाँ सब हैं।
वाकई ये तो पात्र हैं भाई, पात्रों में भी पात्र हैं। और बोल रहे हैं कि यहाँ दीवार गिरी, तीन बच्चे मर गए, आग भी लग गई, बहुत स्थिति खराब है।
आज के बीस साल पहले बच्चे मरे थे सर।
अच्छा, लेकिन आज तक कोई योजना का लाभ आपको नहीं मिला।
हाँ। कुछ नहीं।
ये घर है आपका, पहले यहाँ घर बना था, हाँ, छप्पर में आग लग गई, ठीक बात है।
हाँ ये है। आ, नहीं छप्पर रखा था। हाँ हाँ छप्पर में आग लगी थी।
तो कैसे आप लोग रहते हैं यहाँ? तो जानवर सांप वगैरह खतरा, अब बड़ी गंदगी है, व्यवस्था है।
ऐसे क्या करें साहब अब रहना पड़ता है जीवन तो किसी न किसी तरह से
ये देखिए अभी भी वैसे जली लकड़ी
क्या क्या काम करते हैं आप लोग?
निकालना बिताना ही पड़ता। ये मजदूरी का काम करता है सर और क्या करेंगे हम?
मजदूरी करते हैं।
हाँ।
एक बार अपने कैमरामैन सहयोगी से बोलूँगा कि मकान की जली हुई लकड़ियों के अवशेष हैं और ये चीख चीख के गवाही दे रहे हैं कि ये परिवार जो है कितनी जो है मदद की आवश्यकता है। लेकिन अफसोस अवधेश मंत्री जो कि कहने के नाम पे इतनी बार विधायक, सांसद, मंत्री, सांसद ayodhya के बने हैं, लेकिन अपने गांव देश अपने पड़ोसी पट्टीदार की भी कोई मदद नहीं कर रहे। ये सच्चाई है। कई बार मीडिया वाले आते हैं, बाहर से ही दो चार उनके जो है चाटुकारों का वीडियो बना के चले जाते हैं, लेकिन आज जो है ज़रूरतमंद के हम आवास के सामने खड़े हैं। एकदम अवधेश जी के जस्ट अपोजिट वाला पीछे वाला मकान है।
ये ये, ये दीवार उन्हीं की है।
आप हाँ, ये ये जो दीवार है ये awadhesh Prasad जी के घर की दीवार है और ये पैतृक घर है अवधेश जी का। यहाँ पे समय समय पे आते रहते हैं, लेकिन कोई मदद नहीं है।
हाँ।
तो जो भी प्रशासनिक जिम्मेदार अधिकारी हैं कृपया इन परिवारों का ध्यान दें। अपना नाम बता दीजिए।
प्रेमलाल।
प्रेमलाल। तो इन पे ध्यान दीजिए, इनको सरकारी योजना का लाभ मिले, ऐसी जो है मैं अपील करता हूँ। वीडियो को मित्रों लाइक करिए, शेयर करिए और अवधेश जी के गांव की सच्चाई लोगों तक पहुंचाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।